kya hai mrit sagar? आखिर इसमें कोई डूबता क्यों नहीं? और अगर कोई डूबता नहीं तो फिर इसे मृत सागर क्यों कहा जाता है? इसे मृत सागर नाम देने के पीछे क्या राज है? चलिए आज हम इसके सच्चाई आपके सामने प्रकट करते हैं। मृत सागर, जिन्हें अंग्रेजी में डेड सी भी कहा जाता है, अन्य भाषाओं में इसे अलग अलग नाम से भी संबोधित किया जाता है। dead sea Jordan और इजराइल देश के बॉर्डर पर स्थित है। इसका लंबाई 65 किलोमीटर और चौड़ाई 18 किलोमीटर है। औसतन गहराई 199 मीटर और अधिकतम गहराई 298 मीटर है। मृत सागर को दुनिया का सबसे निचला बिंदु माना जाता है, जो समुद्र तल से 430 मीटर नीचे है। इसे खारे पानी का निचली झील भी कहा जाता है। यह सागर अपने उच्च घनत्व के लिए जाना जाता है और उच्चतम घनत्व होने के कारण इसमें कोई नहीं डूबता है। इस सागर के नीचे होने से इससे कोई नदी नहीं निकलती है, बल्कि छोटी छोटी नदी बाहर से आकर इसमें गिरती है। इस सागर के पानी में दुनिया के अन्य समुद्रों से 8.6 गुना ज़्यादा नमक पाए जाते हैं, जिसके कारण इसमें कोई जीव और कोई पौधा जीवित नहीं रह सकता है। और अगर कोई मनुष्य इसका पानी पी भी ले तो वो बीमार पड़ जाता है और शायद वह मर भी सकता है। इसी कारण से इस सागर को मृत सागर और इंग्लिश में डेड सी कहा जाता है। वहीं अगर डेड सी का पानी हानिकारक है तो कहीं ना कहीं मनुष्य के लिए यह लाभदायक भी है, क्योंकि मृत सागर में प्रचुर मात्रा में खनिज पाए जाते हैं। ये खनिज पदार्थ वातावरण के साथ मिलकर स्वास्थ्य के लिए लाभदायक वातावरण बनाते हैं। आम पानी के तुलना में मृत सागर में 20 गुना ज़्यादा ब्रोमीन, 50 गुना ज़्यादा मैग्नीशियम और 10 गुना ज़्यादा आयोडीन होता है। ब्रोमीन धमनियों को शांत करता है, मैग्नीशियम त्वचा की एलर्जी से लड़ता है और श्वास नली को साफ रखता है, जबकि आयोडीन कई ग्रंथियों की क्रियाशीलता को बढ़ाता है। इसीलिए लोग इस मृत सागर में नहाते हैं और मिट्टी का गीली लेप अपने शरीर पर लगाते हैं। इससे यह होता है कि यह त्वचा को निखारता है और अगर शरीर में घाव फुंसी रहता है तो उसे ठीक भी करता है। मृत सागर का पानी चीज़ों को सड़ने से बचाने और सुगंधित करने के अलावा अन्य दूसरे कार्यों के उपयोग में भी आता है। सौंदर्य और स्वास्थ्य के लिए मृत सागर के गुणों की सिद्धि की वजह से कई प्रसिद्ध कंपनियां मृत सागर से ली गई चीज़ों से सौंदर्य प्रसाधन की सामग्री बनाते हैं। इसके पानी और कीचड़ बीमारियों के इलाज के लिए अहम भूमिका निभाते हैं, इसीलिए इससे मेडिसिन भी बनाया जाता है। चलिए अब हम यह जानते हैं कि मृत सागर कहाँ से आया और इसका उत्पन्न कैसे हुआ। दरअसल मृत सागर यानी कि डेड सी प्लेट टेक्टोनिक की हरकत के कारण उत्पन्न हुआ। डेड सी अफ्रीकन प्लेट और अरेबियन प्लेट के आमने सामने मूविंग करने के कारण बना।
पहले यह रेड सी यानी लाल सागर को मेडिटेरेनियन सी से जोड़ने वाली एक लंबी चौड़ी नदी हुआ करता था, लेकिन समय के बदलाव और प्लेट टेक्टोनिक के मूवी के कारण यह बहने वाली नदी संकीर्ण होते होते एक लंबी दरार घाटी बनकर रह गया और जॉर्डन इजराइल के बीच में निर्माण हुआ डेड सी का, जो आज भी मौजूद है। लेकिन यह धरती पर कब तक मौजूद रहेगा यह कोई नहीं जानता है, क्योंकि धीरे धीरे डेड सी सूख रहा है। प्लेट टेक्टोनिक के कारण ही यह सूख रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक अनोखी जानकारी के साथ। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब भी कर दें और हो सके तो शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।